इस वीडियो में आपको आपके रिजल्ट के रिगारिक पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी आपकी लिखित परिक्षा हुई थी बिहार करमचारी आयोग B.S.S.C. जो परिक्षा आयोजग का नाम है परिक्षा की जगा बिहार बिहार में हुई थी पोस्ट का नाम इंटर इस्ति पिछले से पिछले साल और इसके जो अधिकारिक पता है वेबसाइट है www.bssc.bis.nic इन है भई इसमें जो है आपको बतादू है कि इसमें लिखा हुआ है आप इस आर्टिकल को पढ़िए और इसमें देखो लिखा हुआ है सबसे पहले कि पिडिवब क्वालिफाइग वाक् के लिए 40% OBC के लिए 36.5% EVC के लिए 34% SCST के लिए 32% और फेवल के लिए 32% जिन विदवारों में भुखे लिखित परिक्षा में आर्ता प्राप्त कि है साक्षात कार यानि कि इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा और बिहार SAC दौरारा वुखे परिक्षा के लिए cut-off box का फैसला किया जाएगा और अंतीम जहेर लिखित परिक्षा और इंटर्व्यू के अधार पर किया जाएगा सबसेद में जो है आपके document का सत्या पर किया जाएगा BSC Interlevel last year का अगर आप cut-off देखे तो इसमें देखे जनरल के लिए 342 आये था BC के लिए 327 जनरल DQ के लिए 252 BC DQ के लिए 246 MBC के लिए 288 MBC DQ के लिए 238 SC के लिए 238 SC DQ के लिए 209 SC के लिए 191 WBC के लिए 246 आप इसमें देखिए अब इसमें लिखा हुआ है सभी योग्यों बिद्वारों ने सफलता पूर्वक परिक्षा दी है और अवे परिड़ाव के लिए सक्त परिक्षा कर रहे है जल्द ही यहाँ पे लिखावाई जल्द ही भिहार SSE इंटरलेवल परिक्षा का रिजल्ट घोसित किया जाएगा और परिड़ाव भी SC के अधिकारिक वेबसाट पर गोसित किये जाएगे और इसमें एक्षाव डेट आपको पता है आपको रिजल्ट डाउलोड करता है अभी रिजल्ट जो है इसमें लिखावाई जल्दी आएगा और इसमें देखिए सबसे उपर आप इस आर्टिकल के जाएगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको जो है बिहार एससी का एक्षाव तो बहुत पहले किया जा चुका है और सभी लोग इसके बिएस एससी रिजल्ट 2019 का वेट कर रहे है तो आपको जो है इसका अपडेट लेने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा साथ में बैल आइकन जरूर दबाना पड़ेगा ताकि आपको आगे के टॉटिफिकेशन बिलकुल टाइप मिल पाए और जैसे ही आपका रिजल्ट आउट हो आपको टॉटिफिकेशन मिल जाए इसी के साथ ही थैंक यू थैंक यू वेरी बच